यह है दुनिया की सबसे बड़ा शिवलिंग। हेलो गाइस, welcome back, मेरे चैनल में स्वागत है। आज हम kotilingeswar आए हैं। ये कोटिलिंगेस्वर जो है karnatak की kollar डिस्ट्रिक्ट की kamasandhra गांव में है। इधर का sachhi kahani हम बताने वाले हैं, प्लीज़ Video में बने रहिए। अगर मेरी Video अच्छी लगे Plz Like and Subscribe कर दीजिएगा। इधर आने के लिए मैं रूट्स बता देती हूँ। इधर का जो नियरेस्ट railways station है वो है bangarpet. अगर आप मेट्रो से आते हैं तो KRPuram metro station से उतर के आपका अपोजिट में आपको railways station दिख जाएगा। हर दस मिनट ही आपको एक एक पैसेंजर ट्रेन मिलेगा। बीस रुपये का टिकट करके आप bangarpet आ सकते हैं। उधर एग्जिट के राइट साइड में आपको बस स्टॉपेज दिखेगा। आपको बीस रुपये दे के आप आएंगे अगर तो मंदिर के फ्रंट गेट के सामने वो आपको उतार देगा। मंदिर जाने के लिए आपको बीस रुपये का टिकट लगेगा, आके आप आराम से जा सकते हैं। सुबह छः बजे से रात को नौ बजे तक इधर खुला रहता है मंदिर। लड़कियों के लिए उधर जीन्स मतलब अलाउ नहीं है, स्कर्ट भी अलाउ नहीं है, आपको कंपलसरी चुन्नी डाल के जाना पड़ेगा। ये जो मंदिर है ये इधर एक करोड़ का शिवलिंग है, इसके लिए इसको कोटिलिंगेस्वर बोलते हैं। ये जो मेन मंदिर है ये शिवलिंग की आकृति में है, जिसका हाइट है एक सौ आठ फीट। उधर एक बड़ा सा नंदी है जिसका हाइट है थर्टी फाइव फीट है और उसका चौड़ाई है फोर्टी फीट। इधर एक पेड़ है, नागलिंगम पेड़। कहते हैं इधर जिसको बच्चा नहीं होता, जिसका शादी नहीं होता, अगर किसको शादी हो गया है उसका शादी में अड़चन आता है, इधर एक पीला कलर का धागा बांधने से उनका सारे मनोकामना पूरी हो जाती है, ऐसे लोगों का मानना है। इधर जो गरीब लड़के होते हैं उनका शादी फ्री में इधर करते हैं। फुल जो खर्चा है मंदिर परिसर बना करता है। अगर दूर से कोई भक्त आते हैं इधर तो उनका खाने का और रहने का जो बंदोबस्त है वो भी मंदिर परिसर करते हैं। देखिए कितना बड़ा बड़ा मूर्ति है। कहते हैं एक बार someswar मूर्ति ने सपने में शिव को देखे थे, तब से वो डिसाइड किया इधर के शिव का मंदिर बनाएंगे। नाइनटीन एटी में वो जो फर्स्ट शिवलिंग था वो स्थापना किए थे। उसका एक पहलू है, दूसरा पहलू ये है कि कहते हैं कि भगवान इंद्र को गौतम ऋषि ने श्राप दिए थे। वो श्राप से बचने के लिए वो दस लाख नदी का पानी लाके इधर शिवलिंग का वो अभिषेक किए थे। तब से लेके आज तक वो शिवलिंग इधर मौजूद है। इधर शिवरात्रि में धूमधाम से मनाए जाते हैं। वो दिन आपको देखने लायक है। ये मंदिर बहुत अच्छे से डेकोरेट किया जाते हैं। ये मंदिर की आजू बाजू में मिनिमम ग्यारह मंदिर है।
भगवान पंचमुखी गणपति, parvati, श्री कुमार स्वामी, नंदी महाराज, वेंकटरमण स्वामी, पांडुरंगा स्वामी, अन्नपूर्णेश्वरी देवी, ईश्वरी देवी, राम लक्ष्मण सीता का मंदिर इधर मौजूद है। ये इधर जो एक तेलुगु movie है, इधर वो मंजुनाथ movie वो इधर शूटिंग हुआ था, जिसमें chiranjibi hero थे। और इधर अगर आप आते हैं, इधर आजू बाजू में बहुत सारा जगह है देखने के लिए। इधर से सात आठ किलोमीटर लगेगा kgf का जो goldmine है, उधर kgf का movie शूटिंग हुआ था, आप उधर भी जा सकते हैं। इधर का कोलाब, kollar का जो डैम है वो भी फेमस है, आप देख सकते हैं। उधर बोटिंग का सिस्टम भी है। someswar temple भी है पास में, Ramlingeswar temple भी है। आप किधर भी जाके एंजॉय कर सकते हैं। एक दिन का अगर प्लानिंग करते हैं तो सारा जगह आप मतलब घूम के आराम से जा सकते हैं। आज तो हमने देख लिया सब कुछ। अगर मेरी Video अच्छे लगे तो Plz Like and Subscribe कर दीजिएगा और जो लाइफ में ज़रूर एक बार आके इधर दर्शन कीजिएगा। रखती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक बाय बाय।